जो काम एसएससी को बहुत पहले करना चाहिए था, जोश में करना चाहिए था, नोटिफिकेशन के साथ, एग्जाम से पहले, एग्जाम के बाद बता के करना चाहिए था, वो एसएससी ने बहुत लेट लतीफ बताया है, पर फिर भी देर आए दुरुस्त आए। हमेशा से जब भी कोई एग्जाम होता है, खासकर एसएससी का, तो आपने देखा है कि एग्जाम सेंटर्स के बाहर बहुत सारे लोग पहुंच जाते हैं माइक लेके। हाँ जी बताओ, उर्स देते बच्चे के मुंह में माइक, कितने सवाल सही किए आपने, कितना अटेम्प्ट रहा, कौन कौन से चैप्टर से कितने कितने सवाल आए, अच्छा जीएस के कौन कौन से क्वेश्चंस थे, मैथ्स के कौन कौन से क्वेश्चंस थे। ये सेंटर्स के बाहर लाइन लगी होती है ऐसी वीडियोस का। हम आज तक कभी सेंटर्स नहीं गए क्योंकि ये चीज गलत है। वो बच्चा पेपर लेके आया, उसका माइंड कुछ अलग है, आप उसके मुंह में माइक उड़े सो ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। दूसरा मेरे भाई कि जब भी कोई पेपर होता है तो वहां पे पेपर देते समय बच्चों को एक रफ सीट मिलती है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, वो रफ सीट को तोड़ मरोड़ के जिम में रख के ले आते हैं। उस रफ सीट पे वो क्वेश्चंस वो लिख के ले आते हैं जो कि पूरी तरीके से इलीगल है। आप एग्जाम सेंटर के अंदर बैठे हुए कोई भी रफ सीट, कोई भी रफ पेपर जिस पे आपने सवालों को सॉल्व किया है, आपने कुछ सवाल उतारे हैं, कोई भी कंटेंट आपने कॉपी किया, आप उसको इस तरीके से नहीं लेके आ सकते। और ये एसएससी नहीं, ये हर एग्जाम के लिए वैलिड है। तो एसएससी ने अभी नोटिस डाला है अपनी वेबसाइट पर, और कमीशन ये दोबारा से मेरे दोस्तों नोटिस में लाना चाहते कि जो भी कैंडिडेट किसी प्रकार के डिस्क्लोज कर रहे हैं, पब्लिश कर रहे हैं, रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, दोबारा से बता रहे हैं, ट्रांसमिट कर रहे हैं क्वेश्चंस को, या स्टोर कर रहे हैं पूरी की पूरी, या मेरे दोस्तों वो क्वेश्चंस के ट्रांसमिशन में हेल्प कर रहे हैं, या जो टेस्ट कंटेंट है उनको किसी भी फॉर्म में, चाहे वो आप इंटरनेट के थ्रू वर्बल की फॉर्म में, वर्बली आप बता रहे हैं किसी को, या रिटन फॉर्म में सवाल लिख के दे रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक या मैकेनिकल मीडिया के थ्रू, और एग्जाम सेंटर से बाहर आप अनऑथराइज जो है लेके जाते हैं, जैसे कि आप रफ सीट वगैरह ले आए, तो ऐसे स्टूडेंट्स को मिसकंडक्ट करने की वजह से डिबार किया जा सकता है और उनको एग्जाम सेंटर से डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। ठीक है, कुल मिलाकर हम ये कहना चाहते हैं कि हर बच्चे को चुपचाप पेपर देने जाना है, वहां पेपर दीजिए, पेपर देके चुपचाप जो है अपने घर पे आ जाना है, ना तो किसी बच्चे से मिलना है, और कोई टीचर या कोई भी बंदा या किसी भी कंपनी का कोई इंप्लॉय अगर माइक लेते हुए आपके पीछे आता है तो उसको दौड़ा के पीटना है। ठीक है, कोई भी नहीं बताना कि कैसा पेपर आया था, यह चीज एकदम गलत है। यहां तक बात बिल्कुल ठीक है और इस तरह की चीजें नहीं होनी चाहिए। किसी भी बच्चा रफ शीट वहां पे नहीं लेके आ सकता। ओके, दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज है, शायद इन्होंने पहली बार कही है कि ये नोटिस में आया कमीशन कि कुछ पर्सन जो है एंगेज हैं, कुछ स्टूडेंट्स जो सोशल मीडिया यानी कि यूट्यूब, Twitter और फेसबुक के थ्रू क्वेश्चन शेयरिंग कर रहे हैं। मैं आपको क्लियर बताना चाहूंगा कि Twitter पे कोई कोई क्वेश्चन शेयर नहीं कर रहा। Twitter पे तो केवल <laughs> Twitter पे तो पॉलिटिक्स होती है भाई, ठीक है, और Twitter तो अब एक्स है, शायद इनको पता नहीं है, Twitter का नाम चेंज करके एलन मस्क जी ने एक्स कर दिया है।
फेसबुक तो आउटडेट हो चुका है बाबा आदम के जमाने की चीज, हालांकि फेसबुक पे जो है बहुत ग्रुप्स बने हुए हैं आज भी, लेकिन वो उतने एक्टिव नहीं है। और इंस्टाग्राम एक्सेट्रा में इंस्टाग्राम भी आता है, इंस्टाग्राम पे तो अलग ही चीज चल रही है। फसाद की जड़ है टेलीग्राम। टेलीग्राम पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के ग्रुप बने हुए हैं जिसमें स्टूडेंट्स पॉजिटिव चीजें भी करते हैं, पढ़ाई की चीजें भी डिस्कशन करते हैं। लेकिन जैसे ही पेपर होता है, पेपर के बाद जिन बच्चों का पेपर हुआ उन सबका ग्रुप बना हुआ है, पहले से ही बातचीत हो जाती है कि तेरा पेपर कब है, मेरा पेपर कब है, और क्वेश्चंस जीएस का हो, इंग्लिश का हो, मैथ्स का हो, रीजनिंग का हो, दोस्त सब एक दूसरे से शेयर करते हैं। तो टेलीग्राम एक बहुत ही बड़ा ऐसा सेटबैक है जिसपे सारी एक्टिविटी होती है। बच्चे यूट्यूब से ना देखे, Twitter से ना देखे, फेसबुक से ना देखे, पर टेलीग्राम को तो बंद करने का कोई जरिया ही नहीं है। और जो बच्चे वन टू वन कम्युनिकेशन करते हैं बंद कमरे में, कि एक बच्चे का पेपर हुआ, वो लाइब्रेरी में जाकर उसके दस बारह दोस्त हैं उनको सभी को बताएगा कि यार इस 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 टाइप के क्वेश्चंस आज के पेपर में आए थे। तो हर बंदे को समझा पाना तो पर फिर भी पॉसिबल नहीं है, टेलीग्राम को रोक पाना भी पॉसिबल नहीं है पूरी तरीके से, लेकिन हाँ इसको कम जरूर किया जा सकता है। हम ये कोशिश जरूर कर सकते हैं कि क्वेश्चंस ऐसे बल्क में जो है ना पहुंचे। और सबसे बड़ी समस्या केवल मैथ्स के साथ है, जीएस के सारे के सारे क्वेश्चंस शेयर कर रहे हैं लोग, उल्ट पच्चीस के पच्चीस सवाल बिल्कुल उसमें प्रिंट करवा के उसकी पीडीएफ भी डाल रहे हैं कि ये क्वेश्चन था, ये इसका सॉल्यूशन है, उसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन भी उस पीडीएफ में होती है। लेकिन जीएस से बच्चों को कोई समस्या है नहीं, क्योंकि जीएस का सवाल रिपीट होता है नहीं और उसमें से पीडीएफ में से भी कुछ फंसता नहीं है, तो बच्चे आके और गरियाते हैं दस तरीके <laughs> पीडीएफ रटवा दी, आया कुछ है नहीं दोस्त। <laughs> रीजनिंग का भी ऐसे ही है, मैथ्स ही अकेला ऐसा सेक्शन है जिसके क्वेश्चन रिपीट होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं और बच्चों को मैथ्स में गड़बड़ भी लग, गल, जो परेशानी भी होती है, इसलिए वो डिसिप्लिनरी और लीगल एक्शन लिया जाएगा उनके खिलाफ जो कोई कैंडिडेट या पर्सन इन्वॉल्व होगा इस तरह की एक्टिविटी में, यानी कि जो सवालों को लीक करेंगे मेरे भाई और किसी भी तरह का कोई मीडिया शेयर करेंगे, खासकर वो बच्चे जो रफ शीट पे जो है, हाँ खासकर वो बच्चे जो रफ शीट पे क्वेश्चन लिख के ले आते हैं, उन वो बहुत सावधान है, इस तरह का कोई गलत काम बिल्कुल भी ना करें। और कोई भी टीचर इससे बच नहीं रहा, सभी ने मेरे दोस्तों सॉल्व करवाए हैं, सभी ने एनालिसिस करवाई है, वो पिछले साल करवाई है, इस साल करवाई है, किसी ने सीएचएसएल में कराई है, सीपीओ में कराई है। बस फर्क क्या आ जाता है, फर्क यह आ जाता है कि वहां पे वैकेंसी होते हैं दो तीन हजार, थोड़े बच्चे हैं, क्या ही पता चलेगा, करवा देते हैं। बच्चे काफी ज्यादा हैं, एक्टिव बहुत ज्यादा हैं, इस वजह से मेरे दोस्तों फर्क पड़ता है। हालांकि हमारा पहले से ही मानना है कि किसी प्रकार का कोई क्वेश्चंस रिवील नहीं होना चाहिए। हम तो रिपीट भी नहीं होना चाहिए। इसमें कहीं बहुत ज्यादा गलती एसएससी की भी है कि एसएससी बार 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 सेम उन्हीं क्वेश्चंस को रिपीट करता रहता है। सेम मेरे दोस्तों लेवल के अलग-अलग कॉन्सेप्ट पे भी बहुत ढेरों सारे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं जिन्हें एसएससी अपने पेपर में डाले, किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन रिपीट ना हो, तो इस तरह की कोई एक्टिविटी की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। एसएससी को खासकर ध्यान पे नजर रखने की जरूरत है टेलीग्राम ग्रुप्स पे, जो स्टूडेंट्स के ग्रुप्स बने हुए हैं जिसमें वो डिस्कशन करते हैं कि उसमें क्या कंटेंट शेयर होता है। ठीक है, अब तो यार जैसे कोई बॉलीवुड की हॉलीवुड की हजार करोड़ की फिल्म भी बनती है ना, वो भी दो तीन घंटे के बाद टेलीग्राम पे आ जाती है। वो लोग हजार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करके इस चीज को नहीं रोक पाए। हम तो बहुत छोटे आदमी हैं, हैं और बहुत छोटा जो है ये काम हो भी रहा है। एक पेपर ही है, एक शिफ्ट में कितने बच्चे पेपर देते हैं, लाख भर बच्चे पेपर दे रहे हैं पूरे दिन भर में। तो जब लाख डेढ़ लाख बच्चे अगर पेपर दे रहे हैं तो आपस में तो डिस्कशन करेंगे ही। तो टेलीग्राम ग्रुप्स पे ध्यान रखने की बहुत ज्यादा जरूरत है। और इस नोटिस के बाद मुझे लगता है कि स्टूडेंट भी सतर्क होंगे, टीचर्स भी सतर्क होंगे और किसी प्रकार के कोई क्वेश्चंस अब शेयर नहीं किए जाएंगे एज इट इज. ठीक है, आप बच्चों को कॉन्सेप्ट समझा सकते हैं, आप बच्चों को थ्योरी बता सकते हैं, लेकिन किसी भी प्रकार के डायरेक्ट क्वेश्चन शेयर करना जो है वो गलत है और नहीं करने चाहिए।